दौलत की भूख ऐसी लगी कि कमाने निकल गए, जब दौलत मिली तो हाथ से रिश्ते निकल गए। बच्चों के साथ रहने की फुर्सत ना मिल सकी, जब फुर्सत मिली तो बच्चे कमाने निकल गए। असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। इंसान की सबसे बड़ी हार तब होती है जब खुद सही होकर भी उसे गलत लोगों के आगे सर झुकाना पड़ता है। ये बेफिक्र सी सुबह और गुनगुनाहट शामों की जिंदगी खूबसूरत है अगर आदत है मुस्कुराने की। हर पल नया साज है जिंदगी, एक नई आवाज है जिंदगी। कितना हंसें कितना रोएं, इसका हिसाब है जिंदगी। जिंदगी है नादान इसलिए चुप हूं, दर्द ही दर्द है सुबह शाम इसलिए चुप हूं। कह दूं जमाने से दास्तां अपनी, उसमें आएगा तेरा नाम इसलिए चुप हूं। जिस प्रकार उबलते पानी में कभी परछाई नहीं दिखती, ठीक उसी प्रकार परेशान मन से समाधान भी नहीं दिखता। इसलिए शांत होकर देखिए, सभी समस्याओं का हल मिल जाएगा। सच्ची बातों को जान लेना ही ज्ञान है, और जो अपनी मेहनत से कुछ कर दिखाए वही महान है। इतने बेचैन इतने बेकरार क्यों हैं लोग, जरूरत से ज्यादा होशियार क्यों हैं? सबको सबकी हर खबर चाहिए, सब चलते फिरते अखबार क्यों हैं? मन में मैल रखकर बाहर से अच्छे होने का दिखावा करना कीचड़ के ऊपर रंग लगाने वाली बात होती है। जिंदगी में कीमत दोनों की चुकानी पड़ती है, बोलने की भी और चुप रहने की भी। किसी का मन और मौन बहुत कम लोग ही समझ पाते हैं। प्रीत ना जाने जात कुजात, नींद ना जाने टूटी खाट, भूख ना जाने बासी भात और प्यास ना जाने धोबी घाट। पहले जो आयु में बड़े होते थे उनका सम्मान होता था, अब जो आय में बड़ा होता है उसका सम्मान होता है। मूर्ख व्यक्ति से हमेशा बचकर रहना चाहिए, क्योंकि यह बुद्धिमान व्यक्ति को मानसिक रूप से बीमार करने का काम करते हैं।
मतलब से भरी इस दुनिया में गैरों से ज्यादा अपनों से सावधान रहना पड़ता है। ऐसे ही शानदार वीडियो के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। आपको आज का यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। जल्द मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।